सीख के कुछनी आई सीरीज की अगली एपिसोड जिसमें हम सीखेंगे आलू छीलना हाउ टू फील पिठाटो असलाम अलेकम, वेलकम टू लव टू कोक, यू कन दू इट बेस पिस पर इजी इजी कुकिंग और हमने नई सीरीज शुरू की है, सास सीरीज जिसमें हमें सास बिताती है कि सबसियां कैसे छीलनी है और छोट छोट छीज़ें, जो घर में माएं नहीं सिखाती हैं कईयों की सिखाती ह conform बहीं हैं वेसे लेकंछन फिर सास आपको बहता की तसली नहीं होती और इस से related आप पूरी प्लेलिस देख सकते हैं मेरे चैनल पे जाके और इसके लावा मज़ीद और वीडियो भी मैं करने वाली हूँ बस साथ साथ जो जो कर रही है ना उसको मैं साथ साथ रिकॉर्ड करते जाना है ताके हमारे लिए और हमारी बेहनों इलिए असानी हो चलें जी एक आलू तो हमने बातों बातों में छील लिया है कोई बात नहीं अब अगला आलू हम छीलेंगे एक्स्प्लेनेशन के साथ ये देखें आलू पकड़ा और छुरी को आपने उसके पर रगरना शुरू कर दिया है ये नए आलू है और नए आलू जो है वो इसी तरह से चीले जाते हैं पुराने आलू जिनका चील का थोड़ा सक्त हो जाता है उनको हम दूसरे तरीके से चीलते हैं जिसके लिए हम दूसरी वीडियो बिनाएंगे बैसे रेफरेंस के लिए मैं बता दूँ जैसे हम सेब को चीलते हैं पता है उस तरह से उसको चीलेंगे वरना उसकी नए वीडियो में बिना दूगी, आपको आलू को थोड़ा पुराना हो लेने दे ये देखें, आपने चुरी से आलू को घुमाते जाना है, और चुरी से उसको स्क्रब करते जाना है उसके surface को उसकी तैय को रगड़ते जाना है तो automatically आलू छिलता जाएगा कोई इतनी मुश्किल टेकनीक नहीं है आपने सिरफ ये गौर करना है कि आलू हाथ में आपने कैसे घुमाना है और उपर छुरी पे आपने कितना pressure रखना है कितना जोर रखना है ये थी मेरी scientific observation के सास कैसे आलू छिलती है कमो बेश मैं भी इसी तरह ही छिलती हूँ वैसे और अब तो मेरी observation और strong हो गई है तो अमीद है अब मैं अगली बार आलू छिलूँगी तो मेरी सास को बिलकुल पसंद आ जाएंगे आलू काटने का तरीका आलू को हम cubes में कैसे काटते हैं ये देखें आलू के चार हिस्से किये और अंदाजे से लेकिन size मनासिब रखना है अंदाज आपना ठीक रखना है कि हर टुकड़ा आपका एक size का पके और ये पकने वाले हैं आलू मतर मुंगरे उनमें हम इसी तरह की आलू डालते हैं अवरना आलू पालक में भी इसी तरह की आलू डलते हैं आलू गोश्त में भी इसी शकल की आलू डलते हैं उमीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी और टेकनीक भी आपको समझ आ गई होगी इसी तरह की और वीडियो देखने के लिए क्या करना पड़ेगा सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और कमेंट करके जरूर बताएं कि सासने आलू सही छीले हैं बिल्कुल सही छीले हैं यार सासे कमेंट करें ना कि हाँ सही छील रही है ये सास आलू कलिक और वीडियो के साथ रेसेपी के साथ या टिप के साथ आपसे में लगात होगी अल्ला हाफिस